तो हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी दोस्तों। उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों आप लोगों का कमेंट था, आप लोगों का मैसेज भी आया था पर्सनली कि एक्सरसाइज 5.2 का Question no 8 बहुत सारे स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आता है। तो दोस्तों आप लोगों के लिए ही आज लेकर आ गए हैं एक्सरसाइज 5.2 क्लास टेंथ के Alok Bharti पब्लिकेशन से Question no 8 का। 8 में जो है तीन क्वेश्चन है, तीनों क्वेश्चन को बड़े ही प्यारे तरीके से समझेंगे। तो प्यारे भाइयों, अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आप लोगों ने तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके अपने कुछ प्यारे मित्रों को, प्यारे भाइयों को जरूर से शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का अपना सॉल्यूशन फटाफट से शुरू करते हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों Question no 8 के 1 में कहता क्या क्या है, बहुत प्यारा सा प्रश्न कह रहा है किसी एपी का तीसरा पद 7 है, किसी एपी का तीसरा पद 7 है, इस चीज़ को हम कैसे लिखेंगे। प्यारे भाइयों अपना प्यारा सा क्वेश्चन है Question no 8 का फर्स्ट एक्सरसाइज 5.2 है, ये तो अपने थंबनेल में देखा है। वो क्वेश्चन में कहता है कि किसी एपी का तीसरा पद 7 है, तीसरा पद 7 है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस टू डी। तीसरा पद को हम ए प्लस टू डी लिख सकते हैं, ये कितना है, 7 है, तो इसको मान लिया हमने समीकरण 1। अब इसके बाद जो बात कह रहा है वो क्या कह रहा है, तीसरा पद 7 है एवं सातवां पद क्या है, तो इसके तीसरे पद के तीन गुने से 2 अधिक है। सातवां पद को हम क्या लिखेंगे, तो ए प्लस सिक्स डी लिखेंगे, सातवां पद को ए प्लस सिक्स डी। ये क्या है, तो तीसरे पद के 3 गुने से 2 अधिक है। यही चीज कह रहा है ना, तीसरे पद के 3 गुने से 2 अधिक है। तीसरा पद कितना है, 7, इसका 3 गुना कितना होगा तो 21 हो जाएगा, उससे 2 अधिक कितना हो जाएगा, 21 2 कितना होगा, 23 हो जाएगा। तो ये हो गया अपना समीकरण 2। किस तरीके से लिखना है इस लैंग्वेज को समझ समझ के, ठीक है। अब देखिए इसके आगे क्या करना है, ये दोनों समीकरण है तो घटा देंगे तो आपस में ए से ए कट जाएगा, डी का मान आ जाएगा। दो डी में से छः डी गया तो माइनस क्या हो जाएंगे, फोर डी बराबर सात में से तेईस गया तो कितना होगा, माइनस सोलह। तो यहाँ से डी का मान क्या हो जाएगा, माइनस सोलह बट्टा माइनस चार। कैंसिल करने पर कितने से कटेगा, चार से, मतलब डी का वैल्यू अपना प्यारा सा आ गया चार। अब हमको किस चीज़ का मान चाहिए, ए का मान चाहिए। तो चलेंगे समीकरण एक या फिर दो से। तो चलते हैं समीकरण एक से। समीकरण एक में क्या था, A plus two D is equal to कितना है, सेवन है ना, तो इसमें हम डी का मान रख देते हैं तो ए का मान तो अपना प्यारा सा आ जाएगा। तो देखिएगा यहाँ से ए का मान प्लस टू इंटू डी का मान कितना आया अपना, चार आया है तो चार रख दिए हमने इज इक्वल टू सेवन। तो ए का मान क्या आ जाएगा, ए बराबर हो जाएगा सेवन माइनस एट, चार दूनी आठ होगा ना, और उधर ले जाने के बाद माइनस में चल जाएगा। तो ए का मान कितना आ गया, ए का मान आ गया अपना माइनस वन। ए का वैल्यू कितना है, माइनस वन। प्रथम पद माइनस एक है और सर्वांतर कितना है, चार है। क्वेश्चन में हमसे पूछ क्या रहा है, क्वेश्चन में पूछता है कि इसके प्रथम बीस पदों का योगफल ज्ञात करें। क्या कह रहा है, इसके प्रथम बीस पदों का योगफल ज्ञात करें। तो लिखेंगे यहाँ से अब नाव। अब क्या करना है, जो चीज़ क्वेश्चन में कह रहा है वो चीज़ निकालेंगे। तो बीस पदों का योगफल क्या हो जाएगा, एस ट्वेंटी, और फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो बीस बट्टे दो into two A plus N minus one into D होगा ना। तो टू ए का मतलब क्या हुआ, दो को हम किस चीज़ से गुना करेंगे, माइनस एक से, और प्लस एन माइनस वन होता है, एन कितना है बीस है, तो बीस में से एक घटाएंगे तो उन्नीस, और गुना डी हो जाएगा। तो डी कितना है, तो चार है।
तो चार से हमने गुना कर दिया, ठीक है। समझने में किसी भी प्रकार का दिक्कत नहीं रह गया होगा। यहाँ दस हो जाएगा और अंदर में क्या हो जाएगा, दो को माइनस एक से गुना करेंगे तो माइनस दो और प्लस उन्नीस को चार से गुना करेंगे तो छिहत्तर, ठीक है। तो ये हो गया दस गुना माइनस सॉरी माइनस नहीं, छिहत्तर में से दो घट जाएगा तो कितना बचेगा, चौहत्तर, और दोनों को आपस में गुना करते हैं तो सात सौ चालीस। प्यारे भाई उम्मीद करते हैं कि समझने में किसी भी प्रकार का डाउट नहीं रह गया होगा। चलिए चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन, Question नंबर एट के सेकंड को भी देख लेते हैं। तो प्यारे भाइयों बहुत ही प्यारा सा प्रश्न Question नंबर आठ का सेकंड। देखिए, किसी एपी के प्रथम बीस पदों का योगफल उसके प्रथम तीस पदों के योगफल के बराबर हो तो साबित करें कि इसके प्रथम पचास पदों का योगफल क्या होगा, शून्य होगा। तो क्या कह रहा है, समांतर श्रेणी के प्रथम बीस पदों का योगफल तीस पदों के योगफल के बराबर है। तो प्रश्न से क्या कह रहा है क्वेश्चन में, वो चीज़ को पहले हम लिखते हैं। तो बीस पदों का योगफल क्या हो जाएगा, एस ट्वेंटी होगा, और एस ट्वेंटी का मान क्या हो जाएगा, बीस बट्टे दो इंटू क्या हो जाएगा, two A plus N minus one into D, मतलब एन का मान बीस है तो बीस में से एक घटा करके डी से गुना कर देंगे, ठीक है। तो एस ट्वेंटी का मान क्या आ गया, दस इंटू टू ए प्लस उन्नीस डी, यही ना आया, इसको मान लीजिए समीकरण एक, ठीक है। अब देखिए इसके बाद क्या कह रहा है कि तीस पदों के योगफल के बराबर है। तो चलिए तीस पदों का योगफल कितना होगा निकालते हैं। तो एस तीस बराबर क्या हो जाएगा, तीस बट्टे दो इंटू टू ए प्लस उनतीस डी होगा, बिल्कुल होगा, ठीक है। अब देखिए दो से कैंसिल करेंगे तो इसको ये पंद्रह हो जाएगा इंटू टू ए प्लस उनतीस डी हो जाएंगे। चलिए इसको एक और काम कर लेते हैं, इसका क्या काम करना है, तो चलिए इसको गुना करके भी हम लिख ही लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से देखिए कैंसिल करने पर दस होता है, ये टू ए प्लस उन्नीस डी हो रहा है ना, ठीक है, बराबर गुना करते हैं तो दस दूना बीस हो जाएगा, बीस ए और प्लस उन्नीस को दस से गुना करेंगे तो एक सौ नब्बे डी हो जाएगा। ये हो गया अपना समीकरण एक, ठीक है। अब इसको भी हम गुना करते हैं तो पंद्रह दूना कितना हो जाएगा, तीस ए और प्लस इसको गुना करेंगे तो पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस होता है, हाथ में तेरह बच जाएगा, पंद्रह दूना तीस और तेरह तैंतालीस हो जाएगा, इतना डी हो गया, समीकरण दो हो गया। प्रश्न से क्वेश्चन में क्या कह रहा था, प्रश्न से क्वेश्चन में कह रहा था कि बीसवां पद मतलब बीस पदों का योगफल मतलब एस ट्वेंटी किसके बराबर है, तो तीस पदों के योगफल के बराबर है। तो बीस पदों का योगफल कितना आया है, तो बीस पदों का योगफल आया है बीस ए प्लस एक सौ नब्बे डी, ठीक है। और तीस पदों का योगफल कितना आया उसको बराबर कर देते हैं तो तीस ए प्लस चार सौ पैंतीस डी आया है, ठीक है। तो चलिए हम इस सबको उधर ले जाते हैं, तो इस साइड क्या बचेगा, जीरो बचेगा बराबर तीस ए, और ये बीस ए उधर जाएगा तो घट जाएगा, तो बचेगा कितना, टेन ए, और इधर से एक सौ नब्बे डी है उधर जाएगा तो घटेगा, तो चार सौ पैंतीस में से क्या करना है, एक सौ नब्बे को घटाना है, तो नौ चार तेरह, तीन में से एक गया तो दो, दो सौ पैंतालीस बचेगा, तो दो सौ पैंतालीस डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसको हम सीधा करके लिख लेंगे तो कितना हो जाएगा, टेन ए प्लस दो सौ पैंतालीस डी बराबर जीरो हो जाएगा।
यहाँ तक समझने में किसी भी प्रकार का डाउट नहीं होगा। तो चलिए अब आगे के स्टेप को समझते हैं। इसमें से क्या कॉमन आ रहा है, तो कॉमन आ रहा है अपना पाँच, पाँच कॉमन लेने के बाद बचता है यहाँ से टू ए, और यहाँ से क्या बच जाएंगे, पाँच चौका बीस, पाँच नवा पैंतालीस, मतलब उनतीस डी बच जाएगा बराबर जीरो। इस पाँच को हम ले जाते हैं उधर डिवाइड में, तो क्या हो जाएगा, वो भी जीरो ही हो जाएगा। टू ए प्लस उनतीस डी बराबर हो जाएंगे जीरो। इसको मान लीजिए समीकरण तीन, हालांकि समीकरण का तो काम नहीं है लेकिन फिर भी हाईलाइट करने के लिए आप मान सकते हैं। तो चलिए अब हमको क्या कह रहा था क्वेश्चन में कि सिद्ध करें कि इसके 50 पदों का योगफल होगा जीरो। ठीक है, तो 50 पदों का योगफल निकालते हैं। एस पचास बराबर क्या हो जाएगा, पचास बट्टे दो इंटू टू ए प्लस उनचास डी हो जाएगा। ठीक है, यही ना होगा उनचास डी। और देखिए यहाँ पर क्या गलती हो गई है, पाँच पच्चीस, पाँच चौका बीस ना होता है तो यहाँ पर चार हो जाएगा, पाँच चौका बीस, यहाँ भाग दे के देख लीजिएगा इसमें तो ये उनचास आएगा। यहाँ पर हमने उनतीस लिख दिया गलती से, गलती से। ठीक है, अब देखिए यहाँ से टू ए प्लस उनचास डी होता है ना, two A plus N minus one into D होता है। एन कितना है, पचास है, पचास में से घटाएंगे तो उनचास गुने डी सीधे हमने लिख दिया है। ठीक है, अब यहाँ से देख सकते हैं आपकी टू ए प्लस उनचास डी का मान तो हमको यहाँ पर मालूम है जीरो, तो ये क्या हो जाएगा, पचास बट्टे दो गुने जीरो हो जाएगा, दो से कैंसिल करेंगे तो पच्चीस, और पच्चीस को जीरो से गुना करेंगे तो जीरो। तो यहाँ पर दोस्तों आंसर नहीं लिखेंगे, यहाँ पर लिख देंगे प्रूव्ड, चूंकि क्वेश्चन में कह रहा था कि साबित करना है ना, साबित करें कि पचास पदों का योगफल जीरो होगा। तो चलिए प्यारे भाइयों अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट के थर्ड को भी देखते हैं। तो डियर दोस्तों देखिए अपना प्यारा सा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन में क्या कह रहा है, कहता है क्वेश्चन में कि किसी एपी का प्रथम पद दो है, किसी एपी का प्रथम पद दो है और इसके प्रथम पांच पदों का योगफल अगले पांच पदों के योगफल के क्या है, तो एक चौथाई है, तो इसका प्रथम तीस पदों का योगफल ज्ञात करना है। तो प्यारे भाइयों किस मान लेते हैं कि समांतर श्रेणी में दस पद हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, इसका जो एक दो तीन चार पाँच, ये पांच पदों का योगफल जो है इसके अगले पांच पदों के योगफल का एक चौथाई है, मतलब एक बट्टा चार है। तो हमको कह रहा है कि इस समांतर श्रेणी के तीस पदों का योगफल ज्ञात करें। तो पहले तो हमको इसके पांच पदों का योगफल ज्ञात करना है, फिर इसके अगले पांच पदों का योगफल ज्ञात करना है। तो चलिए प्यारे भाइयों किसी भी समांतर श्रेणी का और प्रथम पद हमको ए दे दिया है, तो एस फाइव से सूचित करेंगे किसको, पांच पदों के योगफल को। तो क्या हो जाएगा ये फाइव बट्टे two into two A plus four D, यही ना होगा। ठीक है, लेकिन हमको ए का मान मालूम है कि दो है, तो इसको दो से गुना करेंगे दो को तो कितना हो जाएगा चार, चार प्लस चार डी हो जाएंगे। ठीक है, अब चलिए एस फाइव का मान क्या आ जाएगा, पाँच बट्टे दो को चार से गुना करते हैं तो दो दूनी चार कटेगा तो यहाँ बचेगा दस, इस चार को भी बाहर निकालेंगे तो इसी तरीके से दस डी हो जाएगा। इसको मान लीजिए समीकरण एक।
अब निकालेंगे इसके दस पदों का योगफल, मतलब एस टेन। आपको कोई फॉर्मूला तो ऐसा है नहीं कि सीधे छः से दस तक निकाल ले, तो इसीलिए हम पहले दस पदों को टोटल दस पद का निकालेंगे और इस पांच पद का योगफल को घटा देंगे तो हमको इतने पदों का योगफल तो मालूम चल जाएगा ना। हाँ बिल्कुल मालूम चल जाएगा। तो एस टेन बराबर क्या हो जाएगा, दस बटे दो इंटू टू ए होगा, टू ए का मतलब कितना, चार, और प्लस दस पद है मतलब नौ को डी से गुना करेंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, दो से दो पंचे दस कट गया, अब गुना कीजिए तो पाँच चौका बीस हो गया और पाँच नमा पैंतालीस डी हो गया। ये मान लीजिए समीकरण दो। लेकिन हमको क्या चाहिए, ये छठा से लेकर दसवां तक का जो पद है उसी के बीच का योगफल चाहिए ना, तब ना दोनों का कंपेयर करेंगे, कंपैरिजन करेंगे आपस में। लेकिन लेकिन हमको क्या चाहिए, कितने पदों का योगफल चाहिए, तो एस चाहिए कितने, छः से लेकर के दस पद का, ठीक है। तो छः से दस पद का योगफल क्या हो जाएगा, टोटल दस में से हम इतना को घटा लेंगे तो इतना बच जाएगा। तो हम टोटल मतलब एस दस जो टोटल है अपना, उसमें से हम एस फाइव को घटा लेते हैं, ठीक है। तो एस दस का मान कितना है, बीस प्लस फोर्टी फाइव डी है, इसमें से घटाएंगे एस फाइव को, तो घटाएंगे तो दोनों का चिन्ह क्या हो जाएगा, पलट जाएगा, माइनस टेन डी हो जाएगा। तो एस छः से दस तक का योगफल कितना आया, बीस में से दस घटाए तो दस और पैंतालीस में से दस घटाए तो पैंतीस डी आ गया। ये छः से दस तक के बीच का, इसको मान लीजिए समीकरण तीन, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में क्या कहता है, ये चीज़ हम ज्ञात करेंगे और इस चीज़ को हम लिखेंगे। नाउ अब चलेंगे कहाँ से, तो प्रश्न से, तो लिख देते हैं हम प्रश्न से। प्रश्न से क्या कह रहा है कि किसी समांतर श्रेणी के पांच पदों का जो योगफल है उसके अगले पांच पदों के योगफल का एक चौथाई है। मान लीजिए इसका पहला पांच पदों का योगफल कितना है, तो एस फाइव मतलब ये है टेन प्लस टेन डी है, और अगला पांच पद जो है उसका उसका योगफल कितना है, तो ten plus thirty five D है। ये हो गया एक से पाँच तक का योगफल, ये हो गया छः से दस तक का योगफल। अब कह रहा है कि एक से पाँच तक का जो योगफल है ना, इसका एक चौथाई है, मतलब बटा चार है। अब बराबर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो इसको चार से गुना करेंगे ना, चूंकि ये एक चौथाई है मतलब छोटा सा है, तो बराबर करने के लिए इसको गुना करके बड़ा करेंगे तब ना बड़ा होगा। तो चार गुना करना पड़ेगा, चूंकि एक चौथाई है, चार भाग है, तो चार से गुना करेंगे तो बराबर हो जाएगा। समझ गए यहाँ तक। अब देखिए इसके आगे क्या करना होगा, दस को चार से गुना करा तो चालीस, फिर दस को चार से गुना करा तो चालीस डी हो जाएगा। दस प्लस कितना हो गया, पैंतीस डी हो गया। तो अब देखिए क्या करना है, चालीस डी पैंतीस को इधर लाएंगे तो इस पहले चालीस में से इस दस को इधर लाके घटा लेते हैं तो तीस हो गया, और चालीस में से पैंतीस घटाए तो ये हो गया फाइव डी बराबर कितना है, जीरो के, ठीक है।
अब प्यारे भाइयों यहाँ से d का मान मालूम चल जाएगा, तो 5d बराबर क्या हो जाएगा, ये 30 को उधर हम ले जाते हैं तो माइनस तीस हो जाएगा और d का मान क्या हो जाएगा माइनस छः। हमको क्या ज्ञात करना था क्वेश्चन में, क्वेश्चन एक बार फिर से देखते हैं। क्वेश्चन में ज्ञात करना है इसके प्रथम 30 पदों का योगफल, मतलब एस थर्टी निकालना है, ठीक है। तो लिखते हैं नाउ एस थर्टी का वैल्यू क्या हो जाएगा प्यारे भाई, आप तो बिल्कुल आसान तरीके से आप निकाल सकते हैं। ये हो जाएगा तीस बट्टे दो इंटू टू ए मतलब चार हो जाएगा और plus n minus one into d मतलब उनतीस और गुना डी, डी का मान कितना है माइनस छः है, ठीक है। अब देखिए ये दोनों कैंसिल हुआ तो पंद्रह हो गया और इंटू चार, और इस दोनों को गुना करके क्या हो जाएगा माइनस में आ जाएगा, चूंकि प्लस माइनस माइनस न छः एक चौवन का चार हाथ में बच गया पाँच, छः दूनी बारह पाँच सत्रह, अब हो गया ये पंद्रह और गुना एक सौ चौहत्तर में से चार घटाया तो माइनस एक सौ सत्तर बचेगा। अब एक सौ सत्तर को हम किससे गुना करेंगे पंद्रह से, माइनस एक सौ सत्तर को पंद्रह से गुना करेंगे तो आ जाएगा ये माइनस पच्चीस पचास, माइनस पच्चीस पचास। यही रहा अपना प्यारा सा आंसर दोस्तों। तो कैसा लगा आज का सोल्यूशन जरूर बताइएगा एक बार कमेंट करके, क्योंकि आपके कमेंट से मिलती है मुझे मोटिवेशन और हमें ये समझ आता है कि आप लोगों को समझ में आया कि नहीं, तो फिर आगे मेहनत करने की थोड़ी और मोटिवेशन मिलती है और ये भी सोचने को मिलता है कि आपके लिए मतलब इस तरीके से समझाना सही है या फिर नहीं, या फिर थोड़े और अच्छे तरीके से समझाया जाए। तो प्यारे भाइयों ज़रूर एक बार बता दीजिएगा कि समझ में आया अच्छे से या नहीं आया, और अपने प्यारे दोस्तों को प्यारे मित्रों को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है आप लोगों ने तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों बार बार यही बात बोलनी पड़ती है, आप लोग कर दोगे हम समझते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे, तब तक के लिए दोस्तों bye bye, take care, be happy, thank you.